नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम डिस्कस करेंगे कार्टल्स के बारे में या व्हाट इज cartelization. हमारे देश में बिजनेसेस के बीच में कंपटीशन रहना ज़रूरी है, तब जाके अच्छा बिजनेस होगा, कंपटीशन होगा, तब जाके हमारी इकोनॉमी ऊपर जाएगी, है कि नहीं। तो ये कंपटीशन को रोकने वाला जितने भी एक्टिविटीज़ कोई भी करे उसके अगेंस्ट हम पिनलाइज करते हैं, उनको पनिश करते हैं। ये करने वाला जो अथॉरिटी है या एक रेगुलेटरी बॉडी है वह है हमारा कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। तो ये वीडियो मैं क्यों बनाया हूँ, रिसेंटली एक न्यूज़ आया था दोस्तों कि कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने थ्री बियर कंपनीज के अगेंस्ट 873 crores का फाइन इंपोज किया है। कौन कौन सा बियर कंपनी से? United Breweries Limited, Carlsberg India Private Limited and Anheuser Busch InBev India. इन तीनों ने क्या किया, cartelization किया करीब 2009 और 2018 के बीच में। तो CCI ने क्या किया, 873 करोड़ का फाइन इंपोज किया एक तो इन तीनों बियर कंपनीज के against, as well as the All India Brewers Association and 11 individuals for cartelization in the scale and supply of beer in 10 states and union territories. 10 state और यूनियन टेरिटरीज में cartelization करने की वजह से इनके against competition commission of India ने फाइन इंपोज किया है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बेसिकली ये कार्टल क्या होता है, ये काम कैसे करते हैं एंड ये Monopoly से कैसे खतरनाक होता है। Monopoly भी क्या होता है मैं आपको आगे बताऊंगा, वैसे आपको पता होगा, एंड ये cartelization को कैसे रोका जा सकता है। साथ साथ हम कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में ब्रीफली देखेंगे जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में इंपॉर्टेंट है। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा, चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो, शेयर नहीं किया हो तो कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए अगर हमारे काम आपको पसंद आ रहा है, आपका कुछ यूज हो रहा है, तो ज्वाइन बटन दबा के आप हमारे हेल्प भी कर सकते हो। शुरुआत करते हैं दोस्तों, सबसे पहले व्हाट इज ए कार्टल और what is cartelization. It includes an association of producers, sellers, distributors, traders और service providers, those who control और attempt to control the production, trade in goods और प्रोविजन ऑफ सर्विसेज। देखिए दोस्तों, सिंपल भाषा में आपको मैं समझा देता हूं एग्जाम्पल के साथ। आप वो तीनों बियर कंपनीज का एग्जाम्पल ले लीजिए। अब ये जो तीनों बियर कंपनीज है ना दोस्तों, इनके जो बियर प्रोडक्ट्स हैं वो ऑलरेडी मार्केट में डोमिनेट कर रहा है। मतलब जितने भी कंज्यूमर्स हैं उनके लिए फेवरेट है इन तीनों बियर कंपनीज के जितने भी बियर प्रोडक्ट्स हैं। अब ये तीनों कंपनीज ने क्या किया, सीक्रेटली इनके बीच में एक एग्रीमेंट साइन किया और ये डिसाइड किया हम तीनों कंपनीज जो है ऑलरेडी हम मार्केट को डोमिनेट कर रहा है, तो हम तीनों अभी इकट्ठा काम करेंगे, हमारे बीच में कोई कंपटीशन नहीं रहेगा। देखिए जब बिजनेसेस के बीच में कंपटीशन नहीं रहेगा तो घाटा किसका है, कंज्यूमर्स का है। क्योंकि देखिए जब दो बिजनेसेस के बीच में कंपटीशन रहेगा वो फर्स्ट आने की कोशिश करेगा। फर्स्ट आने की कोशिश मतलब एक तो उनकी क्वालिटी बढ़ाने की कोशिश करेगी या उनकी जो प्राइस है उसको लोअर करने का कोशिश रहेगा। जब ये तीनों इकट्ठा हो गया तो ये लोग क्या किया, ऑलरेडी मार्केट को डोमिनेट कर रहा है ना, उनकी प्रोडक्ट्स लोगों का फेवरेट है, तो इन्होंने तीनों मिलकर ये डिसाइड किया हम अभी कोई कंपटीशन नहीं रखेंगे, धीरे धीरे प्रोडक्शन करते रहेंगे और प्राइस जो है धीरे धीरे बढ़ाते रहेंगे, तो लोग मजबूर हो जाएगा हमारे प्रोडक्ट्स खरीदने के लिए, कोई कंपटीशन नहीं, हमारे प्रॉफिट होगा। ये होता है दोस्तों cartelization.
ठीक है, तो ऐसे जो एसोसिएशन है ना, जैसे बियर कंपनीज का प्रोड्यूसर्स हो गया या फिर सेलर्स हो गया, डिस्ट्रीब्यूटर्स हो गया, ट्रेडर्स हो गया, कोई भी प्रोडक्ट का हो, इसको बोलते हैं कार्टल। ठीक है, international competition network defines a cartel an agreement between competitors to restrict competition. Basically competition को रोकने के लिए जो सीक्रेट एग्रीमेंट साइन करते हैं ना दोस्तों, ये एग्रीमेंट जो है फॉर्मली लिखा नहीं जाता है क्योंकि ऐसा कर नहीं सकते आप। ऐसे काम अगर कोई भी करेगा, इसको पकड़ने के लिए हमारे देश में एक रेगुलेटरी एजेंसी है जिसका नाम है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। ठीक है, cartels are mostly secret conspiracies, तो आप इसको एग्रीमेंट नहीं बोल सकते, बेसिकली कॉन्स्पिरेसी बोल सकते हो। The agreement that forms a cartel need not be formal or written. Cartels almost invariably involve secret conspiracies. Here, competitors refers to companies at the same level of economy, manufacturers, distributors, retailers in direct competition with each other to sell goods or provide services. Basically, मैंने वही बताया दोस्तों, कंपटीशन को रोकने के लिए जो भी काम किया जाता है ना, मार्केट को डोमिनेट करेगा ही करेगा ये लोग, क्योंकि ऑलरेडी इनकी जो प्रोडक्ट्स है लोगों का फेवरेट है। ये तीनों मिलकर कंपटीशन को बंद करने के लिए इस तरह की जो सीक्रेट कॉन्स्पिरेसीज करते हैं ना, इसको बोलते हैं कार्टलाइजेशन, राइट। आप देखिए how cartels work. According to International Competition Network, four categories of contact are commonly identified. देखिए कार्टलाइजेशन या कार्टल्स काम कैसे करते हैं। एक तो करते हैं प्राइस फिक्सिंग, ये आपस में मिलकर प्राइस फिक्स करेगा, ठीक है। दूसरा आउटपुट रिस्ट्रिक्शंस, मतलब जितना प्रोडक्ट प्रोड्यूस करना है वो ही डिसाइड करेगा। मार्केट एलोकेशन डिसाइड करेगा एंड बिड रिगिंग करेगा। अब ये बिड रिगिंग थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया होगा आप। बिड रिगिंग मतलब क्या है दोस्तों, देखिए कोई भी टेंडर, टेंडर जब रिलीज होता है ना, मान लीजिए इसको मैं एक एग्जाम्पल के साथ आपको समझा देता हूं। मान लीजिए एक बड़ा सा प्रोजेक्ट है, वो करवाने के लिए एक अथॉरिटी जो है कई सारे कंपनीज को बुलाते हैं और पूछेंगे आप लोग कितने में ये प्रोजेक्ट हमें कंप्लीट करके देगा, ठीक है। तो नॉर्मल केसेस में ये सीक्रेट बिडिंग होता है, सबको अपना अपना अमाउंट कोट करके एक सीक्रेट एनवेलप में डाल के एक डिब्बा में डालना पड़ता है। जिस दिन वो टेंडर ओपन होगा वो खोल के पड़ेगा, तो सबसे लोवेस्ट बिडिंग जिसका रहेगा उसी को वो काम मिल जाएगा, उसी को वो काम करके देना है। जैसे अभी पार्लियामेंट बिल्डिंग का काम चल रहा है, वो बिड किसको मिला है, टाटा को मिला है। तो टाटा ने सबसे कम कॉस्ट बोला है, मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को यह बोला कि हम इतने में आपको करके देंगे, बाकी जितने भी कंपनीज कोट किया होगा वो उससे ज्यादा किया होगा, तब जाके टाटा को मिला ना। आप देखिए कार्टलाइजेशन जब चलेगा उसमें क्या होगा, मान लीजिए ये अथॉरिटी है, इसको काम करवाना है, ये कंपनी आया, उन्होंने बोला हम 10 लाख में करके देंगे आपको काम, दूसरा ने बोला हम 11 लाख में, तीसरा ने बोला 12 लाख और चौथा ने बोला 13 लाख, ठीक है। इसमें काम किसको मिलेगा, ऑब्वियस सी बात है 10 लाख वालों को मिलेगा। अब मान लीजिए ये चारों कंपनीज इकट्ठा होकर एक कार्टल बनके आपस में एक सीक्रेट एग्रीमेंट बनाया, मतलब ये बोला हम सारे 15 लाख के ऊपर ही डालेंगे। मान लीजिए ये कंपनी जो है 15 लाख डाला, ये डाला 16 लाख, ये 17, ये 18। अब ये अथॉरिटी जो है जिसने ये काम दिया है ये मजबूर हो जाएगा 15 लाख वालों को काम देने में। जो काम 10 लाख में हो सकता था वो 15 लाख हो गया सीधा सीधा। मतलब ये चारों कंपनी या जितने कंपनी बिडिंग के लिए आया था वो सारे एक कार्टल बना के कार्टलाइजेशन करके क्या किया, बिड रिगिंग किया। समझे आप, ये होता है बिड रिगिंग। तो ये सब कार्टलाइजेशन का नेगेटिव साइड है, समझ रहे हो ना आप। आप देखिए challenges posed by cartels hurt not only the customers but also indirectly undermine overall economic efficiency and innovations. देखिए इस तरह की कार्टलाइजेशन होने से एक तो कंज्यूमर्स को प्रॉब्लम होगा ही, उनको अच्छी क्वालिटी के आइटम नहीं मिलेगा, उनको लो प्राइस में आइटम नहीं मिलेगा, और ओवरऑल इकोनॉमिक एफिशिएंसी को ये अफेक्ट करते हैं, नए नए इनोवेशन को अफेक्ट करते हैं। देखिए जब बिजनेसेस के बीच में कॉम्पिटिशन ही नहीं रहेगा तो फिर नए इनोवेशंस कहाँ से होगा, ठीक है। और by artificially holding back the supply और raising prices in a coordinated manner, companies either force some consumers out of the market by making the commodity more scarce. ठीक है, मतलब ये लोग क्या करेगा, प्रोडक्शन कम रखेगा। अब प्रोडक्शन कम रखने से क्या होगा, चीज़ों की अवेलेबिलिटी कम हो जाएगा मार्केट में। देखिए इनके प्रोडक्ट्स जो है ऑलरेडी मार्केट में डोमिनेंट है, जब इनकी प्रोडक्शन कम हो जाएगा तो मार्केट में इनकी अवेलेबिलिटी कम हो जाएगी, तो डिमांड बढ़ जाएगी। डिमांड बढ़ने से क्या होगा, ऑब्वियस ही बात है, प्राइस बढ़ेगा। तो इस तरह की प्रॉब्लम होगा ये कार्टलाइजेशन से, ये बताया जा रहा है। And a cartel shelters its members from full exposure to market forces, reducing pressures on them to control cost and to innovate. देखिए कोई कंपटीशन ही नहीं रहेगा तो इनको प्राइस कंट्रोल करने की सवाल ही नहीं उठता, है कि नहीं। प्राइस कंट्रोल क्यों करें, क्योंकि हमारे बीच में कंपटीशन ही नहीं है। तो यह बताया जा रहा है चैलेंजेस पोज्ड बाय कार्टल्स। अब दोस्तों एक important point, how cartels might be worse than monopolies. Monopolies क्या होता है दोस्तों? देखिए Monopoly मतलब आपको पता ही होगा कि एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट बनाने वाला एक ही कंपनी हो या एक ही ग्रुप ऑफ कंपनीज हो, इसे क्या होगा, उनका Monopoly रहेगा मार्केट में। मान लीजिए टूथपेस्ट है, अब ये टूथपेस्ट बनाने वाला ढेर सारे कंपनीज है, कोलगेट है, क्लोसअप है, पेप्सोडेंट है, ठीक है, ये सब है। अब मान लीजिए केवल कोलगेट कंपनी ही रहता, टूथपेस्ट बनाने वाले कंपनी केवल कोलगेट ही रहता, तो क्या होता, उनके ऊपर कंट्रोल हो गया ना मार्केट का, वो जब चाहे प्राइस बढ़ा सकते हैं, जब चाहे प्रोडक्शन कम कर सकते हैं। तो इसी तरह लोगों की जो डेली यूज का प्रोडक्ट है उसका पूरा कंट्रोल एक ही कंपनी के ऊपर रहेगा। वो अगर बोलेगा हम बंद कर रहे हैं तो हम प्रॉब्लम में आ जाएंगे, मतलब उनकी Monopoly है मार्केट में। अब Monopoly भी एक बुरी चीज है, पर क्या है ना, Monopoly दिखता है, अगर वो ऐसा कुछ काम करेगा इजीली दिख जाएगा गवर्नमेंट को, पब्लिक को, सबको। पर ये जो cartelization है दोस्तों ये दिखता नहीं है। कैसे दिखेगा? क्योंकि एक सीक्रेट कॉन्स्पिरेसी है ना, दो तीन बड़े बड़े कंपनीज आपस में मिलके ऐसा कुछ काम कर रहा है करके हमें कैसे पता चलेगा? पता नहीं चलेगा ना। इसलिए ये बोलता है cartels are worse than monopolies. तो इसको रोकने के लिए हम क्या कर सकते हैं? एक ही चीज कर सकते हैं दोस्तों, जब पकड़े जाएगा ना इनके ऊपर बड़े बड़े अमाउंट का फाइन इंपोज करना, ताकि कोई और कंपनी इस तरह की कार्टलाइजेशन करने से सोचे ना। समझिए आप क्या लिखा है? Cartels are not easy to detect and identify, as such experts often suggest strong deterrents to those cartels that are found guilty of being one. अगर कोई पकड़े गए तो इनके ऊपर बड़े बड़े मॉनेटरी पेनाल्टी लगाओ, यही हम कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी कार्टलाइजेशन की कहानी। अब इसमें एक इंटरेस्टिंग बात भी है, वो मैं बताना भूल गया। देखिए ये तीनों बियर कंपनीज ने मिलकर कार्टलाइजेशन करके 2009 और 2018 के बीच में बहुत पैसे कमाए, पर बाद में ये पकड़ा गया, वो अलग बात है। तो जैसे पकड़ा गया, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने एक स्मार्ट चाल खेला। क्या किया इन्होंने, इसमें से एक कंपनी को धीरे से पास में बुलाया। कौन सा? एनहाइजर बुश इनबेव इंडिया, जिसका बड़े-बड़े प्रोडक्ट्स है, जैसे बुडवाइजर है, कोरोना है, ये सब फेमस बियर है दोस्तों, ठीक है। तो इसको पास में बुलाया और बोला आप हमें पूरी डिटेल्स बताओ, आप लोगों ने क्या-क्या किए हैं, कितने पैसे कमाया है, इसका मोड ऑफ ऑपरेशन कैसा था। तो बोला कि अगर आप हमें डिटेल्स देंगे तो आपको हम छोड़ दिया जाएंगे, मतलब ये जो 873 करोड़ का फाइन इंपोज किया ना, उसमें से आपको निकाला जाएगा। तो ये एनहाइजर बुश इनबेव इंडिया तो मान लिया क्योंकि इतना पैसे का फायदा हो रहा है, तो इन्होंने सब कुछ सच सच इनको बता दिया। And they received a 100% relief from this penalty because its officials help the CCI investigation into the functioning of cartel. तब जाके CCI को पूरे ये कार्टलाइजेशन वाली जो कांड है इसके बारे में पता चला। स्मार्ट मूव है ना दोस्तों CCI के द्वारा। तो दोस्तों finally competition commission of India के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स बता के इस वीडियो को मैं फिनिश कर देता हूँ। This acts as the competition regulator in India, established by the Vajpayee government under the Competition Act 2002. ये कमीशन एस्टैब्लिश हुआ था 2003 में, फुल्ली फंक्शनल हुआ 2009 में। इसका मेजर ऑब्जेक्टिव क्या है? Establishing a competitive environment in the Indian economy. देखिए दोस्तों, जब बिजनेसेस के बीच में फेयर कंपटीशन रहेगा तब जाके बिजनेसेस की उन्नति होगी और इन टर्न हमारी इकोनॉमी की भी उन्नति होगी, है कि नहीं दोस्तों? बिजनेसेस के बीच में जब कंपटीशन नहीं रहेगा तो ये लोग कुछ करेगा ही नहीं आगे बढ़ने के लिए। हमेशा फर्स्ट आने की एक फेयर कंपटीशन रहना चाहिए, तब जाके ये लोग अपनी प्रोडक्ट्स की क्वालिटी बढ़ाएगा, अपनी प्राइसेस लोअर करेगा, है कि नहीं? तो ये कंपटीशन जारी रखने के लिए, फेयर कंपटीशन एस्टैब्लिश करने के लिए कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया इधर है। Objectives of the commissioner to prevent practices that harm the competition. अगर कोई भी कंपटीशन को रोकने के लिए कोई भी एक्टिविटी किया उसको प्रिवेंट करना है, सस्टेन कंपटीशन को प्रमोट करना है, protect the interest of consumers. Obviously बात है दोस्तों, कंज्यूमर्स का जो इंटरेस्ट है उसको प्रोटेक्ट करना ही करना है। Finally to ensure freedom of trade, कोई भी चाहे कहीं भी ट्रेड कर सकता है। ये तो हमारा फंडामेंटल राइट भी। और भी कुछ डिटेल्स है। ये जो कंपटीशन एक्ट 2002 आने से पहले एक monopolies and restrictive trade practices act 1969 हुआ करता था, इसी को रिपील किया कंपटीशन एक्ट 2002 ने, राइट। फिर कंपटीशन एक्ट 2002 का एक अमेंडमेंट हुआ है 2007 में, which prohibits anti competitive agreements, abuse of dominant position by enterprises and regulates combination, acquisition, acquiring of control and merger and acquisitions which causes or likely to cause an appreciable adverse effect on competition within India. ये क्या होता है मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए दोस्तों, बड़े-बड़े कंपनीज जब आपस में मर्ज करते हैं ना, तो क्या होता है, वो बहुत बड़ा एक कंपनी बन जाता है और उनके मार्केट डोमिनेंस बहुत बड़ा हो जाता है। तब जो छोटे-मोटे कंपनीज है वो मार्केट में सस्टेन नहीं कर पाता है। आपने सुना होगा ना, बड़े-बड़े कंपनीज आपस में मर्ज करते हैं। क्यों करते हैं? बड़ा सा एक मार्केट बनाने के लिए उनका, तब वो सबसे बड़ा कंपनी बन जाएगा उस मार्केट का। तो जो छोटे-मोटे कंपनीज है वो फिर सस्टेन नहीं कर पाएगा। तो इस तरह की जब मर्जर एंड एक्विजिशन होता है, अगर वो फेयर कंपटीशन के अगेंस्ट है तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया हमेशा एक्शन लेता है। आपने अक्सर सुना होगा जितने भी मर्जर एंड एक्विजिशन वगैरह होता है उसमें कंपटीशन ऑफ इंडिया अपना हाथ डालते हैं, बोलेगा ये आप गलत कर रहे हो, ये एंटी कॉम्पिटिटिव है। और एक बोलता है डोमिनेंट पोजीशन बाय एंटरप्राइजेस। देखिए कुछ कुछ कंपनीज जो है मार्केट में डोमिनेंट पोजीशन एंजॉय करते हैं। अब वो क्या करेगा, वो कोई भी प्रोडक्ट लॉन्च करेगा, वो फेमस तो होना ही होना है क्योंकि उनका नाम ऑलरेडी है। उनका जो डोमिनेंट पोजीशन का गलत इस्तेमाल करते हुए अगर वो कुछ काम करेगा, मान लीजिए अब एक बड़ा सा कंपनी है रिलायंस जो है, अब रिलायंस मैक्सिमम सेक्टर्स में उनका प्रोडक्ट्स तो है। अब ये छोटे मोटे सेक्टर्स जो है, मान लीजिए कोई फेस क्रीम वाला सेक्शन है, अब रिलायंस फेशियल क्रीम्स अगर निकालने लेंगे तो वो क्या करेंगे, वो बहुत ज़्यादा पैसा इस पर इन्वेस्ट करेंगे, बहुत बड़े-बड़े स्टार्स को लेके आएंगे उसको प्रमोट करने के लिए, मार्केटिंग करने के लिए। मतलब वो अपना नाम का गलत इस्तेमाल करते हुए अगर कोई प्रोडक्ट लॉन्च करेगा तो बाकी जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उनका फिर डाउन हो जाएगा। वैसे ऐसे करते भी है, जैसे रिलायंस जियो कैसे आया, रिलायंस जियो जैसे आया उनके पास पैसे तो है भाई। रिलायंस क्या है, टॉप, अ, फाइव, फॉर्च्यून 500 लिस्ट में इंडिया का टॉप कंपनी है। इंडियन कंपनीज की बात किया जाए तो इंडिया का टॉप कंपनी है, फॉर्च्यून 500 लिस्ट में भी लिस्टेड है रिलायंस कंपनी जो है। अब रिलायंस कंपनी अपनी डोमिनेंट पोजीशन का गलत इस्तेमाल अगर करेगा, आपके पास पैसे, इसका मतलब ये नहीं आप कुछ भी करोगे सब कुछ आपके पास लेके आओगे। वैसे होता तो कुछ ऐसे ही है, वो अलग बात है, पर अगर कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया को लगेगा रिलायंस कंपनी जो है अपना डोमिनेंट पोजीशन का गलत इस्तेमाल कर रहा है, कोई बिजनेस को डाउन करना चाह रहा है, अपनी बिजनेस को अपने नाम के साथ प्रमोट करना चाह रहा है, तो ये रोक सकता है। इसको बोलते हैं डोमिनेंट पोजीशन बाय एंटरप्राइजेस। कोई भी एंटरप्राइजेस अपनी डोमिनेंट पोजीशन का गलत इस्तेमाल करोगे तभी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया जो है एक्शन ले लेगा। समझ में आया ना आपको? तो ये सब होता है दोस्तों कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का बेसिक ऑब्जेक्टिव्स या काम आप बोल सकते हो। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको समझ में आया होगा जो मैं आपको समझाना चाह रहा था। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस एंड कमेंट्स आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि आपको समझ में आया या नहीं। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.